हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका NCERT zone में। जैसे कि आपको पता है हमारा फिजिक्स चल रहा है, फिजिक्स तो फिजिक्स में हम क्या डिस्कस कर चुके हैं, फिजिक्स में डिस्कस करें हम बहुत सारे इंस्ट्रूमेंट और उसका काम। तो फिजिक्स में हम डिस्कस करें बहुत सारे इंस्ट्रूमेंट और उसका काम, तो उसी में हम आगे डिस्कस कर रहे हैं, आने आगे जो बचा हुआ है। हमने कल उस दिन पिछले लेक्चर में 20 के आसपास किया था, तो हमने कहाँ तक कर लिया था, अल्टीमीटर ये सब कर लिया था। हम बताते हैं कहाँ से हमें करना है अभी आगे, यहाँ तक इलेक्ट्रो इंसेफे इंसेफलोग्राम हम कर लिए थे। आगे हमें डिस्कस करना है इलेक्ट्रोमीटर। ध्यान दो ना, यही होता है इलेक्ट्रोमीटर। इलेक्ट्रोमीटर सिंपल, ये क्या करता है, पोटेंशियल डिफरेंस को, ध्यान देना, वेरी स्मॉल इलेक्ट्रिक करंट में जो पोटेंशियल डिफरेंस होते हैं, बहुत स्मॉल पोटेंशियल डिफरेंस, उसको ये क्या करता है, मेजर करता है। ओके, इलेक्ट्रिक करंट में जो पोटेंशियल डिफरेंस होता है उसको मेजर करता है। इलेक्ट्रोस्कोप, इलेक्ट्रोस्कोप का क्या काम है, इलेक्ट्रिक चार्ज के प्रेजेंस को, देखो इलेक्ट्रिक चार्ज यहाँ पे था ना, उसके प्रेजेंस को इन्होंने मेजर कर लिया। इलेक्ट्रिक जो इलेक्ट्रोस्कोप मतलब नाम से पता चलता है कि इलेक्ट्रिसिटी और स्कोप का मतलब वो देखते हैं, जिसे हम प्रेजेंस किसी का मेजर करते हैं, माइक्रोस्कोप वगैरह सब। तो ये क्या करता है, इलेक्ट्रिक चार्ज के प्रेजेंस को मेजर करता है। क्लियर। इलेक्ट्रोमाइक्रोस्कोप नाम से पता चलता है कि ये क्या करता है, मैग्नीफाई व्यू करता है कि बहुत सारे छोटे ऑब्जेक्ट को, बहुत सारे छोटा ऑब्जेक्ट होता है ना, बिल्कुल ये छोटा, तो उसको मैग्नीफाई करते हैं अप टू, मतलब इसको दो बीस हजार गुना कर सकता है देखने के लिए। क्लियर, ये लिखा इलेक्ट्रो माइक्रोस्कोप। नेक्स्ट है एंडोस्कोप। भाई ये बॉडी के इंटरनल पार्ट को देख लेता है। देखो ये आपने एंडोस्कोप डाला और बॉडी को आप, और यहाँ पे आप मॉनिटर कर रहे हो, पूरा अंडर, पूरा बॉडी के अंदर घुसा के पूरा चेक कर रहा है। क्लियर, इसको बोलते हैं इंटरनल बॉडी पार्ट्स को एग्जामिन करता है कान वगैरह में। फैथोमीटर, फैथोमीटर क्या करता है, ये एक्चुअली जो सीप वगैरह होता है ना उस पर लगाया जाता है, ये डेप्थ ऑफ ओशन को मेजर करता है, depth of ocean. Clear. Flux meter, flux meter क्या करता है, यही है फ्लक्स मीटर का एग्जांपल, देख पिक्चर देख सकते हो, ये मैग्नेटिक फ्लक्स को मेजर करता है, magnetic flux, magnetic flux. Galvanometer, galvanometer actually electric current को मेजर करता है। क्लियर, इलेक्ट्रिक करंट को, इलेक्ट्रिक करंट। हाइड्रोमीटर, हाइड्रोमीटर तो आपको पता है हाइड्रो किससे रिलेटेड है, वाटर से, यानी वाटर यानी वाटर यानी लिक्विड, तो यानी रिलेटिव डेंसिटी को मेजर करता है, रिलेटिव डेंसिटी लिक्विड के रिलेटिव डेंसिटी। हाइग्रोमीटर, हाइग्रोमीटर किसको करता है, ह्यूमिडिटी के लेवल को, ह्यूमिडिटी के लेवल को हाइग्रोमीटर मेजर करता है।
हाइड्रोफोन, हाइड्रोफोन क्या करता है? साउंड, अगर कोई साउंड होता है ना अंडर वाटर, उसको मेजर करता है। देखो एंटीना लगा होता है, हाइड्रोफोन लगाया होता है, ये वाला। Clear, hydrophone sound under water. Clear. Hygroscope, hygroscope क्या करते हैं? अगर एटमॉस्फेरिक ह्यूमिडिटी में कोई बदलाव हो ना तो उसको मेजर करता है। ये है हाइग्रोस्कोप का picture, hygroscope, hygroscope. Clear. Hypsometer, hypsometer क्या करता है? लिक्विड के बॉइलिंग पॉइंट को मेजर करता है। तभी तो हमें पता चलता है ना कि बॉइलिंग पॉइंट माउंटेन एरिया में छोट कम हो गया, ये सब बात। कीमोग्राफ, कीमोग्राफ से क्या पता चलता है? ये फिजियोलॉजिकल मूवमेंट को, जैसे हमारे बॉडी के मूवमेंट वगैरह होते हैं ना, ग्राफिकली रिकॉर्ड करता है फिजियोलॉजिकल मूवमेंट के, ब्लड प्रेशर, हार्ट बीट, इन सबको। कीमो, कीमोग्राफ। लैक्टोमीटर ऑब्वियसली सबको पता है, जो दूध होती है ना उसकी प्यूरिटी को चेक करते हैं, तो रिलेटिव डेंसिटी एक्चुअली मेजर करते हैं कि पतला है मोटा है, ये सब। मैक मीटर, तो ये क्या करता है? स्पीड को मेजर करता है, किसको? स्पीड ऑफ साउंड के रिस्पेक्ट में। क्लियर। हम लोग बोलते हैं कि इसका मैक नंबर इतना है, ये जो हमने एयरक्राफ्ट कर रहा है इसका मैक नंबर इतना है, ये सब बातें। क्लियर। मैग्नेटोमीटर, मैग्नेटोमीटर क्या करता है? मैग्नेटिक मोमेंट को कंपेयर करता है मैग्नेटिक फील्ड में, मैग्नेट्स और फील्ड के बीच की मैग्नेटिक मोमेंट को कंपेयर करता है। मैग्नेट्स और मैग्नेटिक फील्ड नहीं होते आसपास, उसके मैग्नेटिक मोमेंट को कंपेयर करता है कि कहाँ जाता है कहाँ कम है। मैनोमीटर, मैनोमीटर क्या करता है? प्रेशर ऑफ गैस को मेजर करता है, गैस के प्रेशर को मेजर करता है मैग्नेटोमीटर। क्लियर, कोई दिक्कत नहीं। यहाँ पे ज़्यादा हवा आएगी, यहाँ पे ज़्यादा दबाव होगा भाई यहाँ पे, तो यहाँ पे ज़्यादा ऊपर होगा, तो इसे पता चल जाता है ना। और इसमें आपको पता है मर्क्यूरी होता है, क्लियर, ये, ये इसमें लिक्विड जो। माइक्रोमीटर क्या करता है? डिस्टेंस को मेजर करता है और एंगल को मेजर करता है। माइक्रोमीटर, माइक्रोमीटर डिस्टेंस और एंगल को। Clear. Microphone obviously sound wave आप जो बोलते हैं उसको इलेक्ट्रिकल वाइब्रेशन में कन्वर्ट करता है। माइक्रोस्कोप क्या करता है? बहुत से स्मॉल ऑब्जेक्ट का हम मैग्नीफाइंग व्यू देखते हैं, बहुत सारा लार्ज व्यू दे, देखते हैं। क्लियर। नेफेलोमीटर, नेफोलोमीटर हम क्या करते हैं? स्कैटरिंग ऑफ लाइट को मेजर करते हैं, measuring the scattering of light by particle suspended in liquid. मतलब कि जो पार्टिकल सस्पेंडेड है यहाँ पे लिक्विड में, वहाँ पे स्कैटरिंग ऑफ लाइट को मेजर करते हैं। यहाँ पे लाइट देते हो तो स्कैटर नहीं करता है, उसको मेजर करते हैं एक्चुअली। ओडोमीटर ऑब्वियसली हमें सबको पता है, कार में लगा होता है, बाइक में लगा होता है, डिस्टेंस को मेजर करते हैं ये वाला। क्लियर। ओम मीटर, ओम मीटर क्या करता है? इलेक्ट्रिक रेसिस्टेंस को मेजर करता है, इलेक्ट्रिक रेसिस्टेंस की जाने में रुकावट जो हो रही है ना, रेसिस्टेंस, उसको। ओंडोमीटर, ओंडोमीटर क्या करता है? फ्रीक्वेंसी ऑफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव, ध्यान देना इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव की फ्रीक्वेंसी को मेंटेन करता है, मेजर करता है। फ्रीक्वेंसी, फ्रीक्वेंसी हमें पता है ना, हमें वेवलेंथ पता है, हमें फ्रीक्वेंसी पता है, और हमें एम्पलीट्यूड पता है, हमें वेव नंबर पता है, सब पता है। रेडियो फ्रिक्वेंसी बैंड को स्पेशली ओंडोमीटर। पेरिस्कोप, पेरिस्कोप क्या करता है, जो ऑब्जेक्ट होते हैं एबव सी लेवल उसको देखता है और इस सबमरीन में यूज होता है। Clear. Photometer, photometer actually luminous intensity को कंपेयर करता है। Photometer compare the luminous intensity of the source of the light, उसको कंपेयर करता है। क्लियर। पॉलीग्राफ, पॉलीग्राफ एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट है जो हमारे बॉडी, पूरे बॉडी को, जैसे हार्ट बीट, बीपी, रेस्पिरेशन, सबको जो जो फिजियोलॉजिकल चेंजेस हमारे बॉडी में देखते हैं ना, उसका यूज करते हैं। जैसे मान लो आपसे कुछ पूछ रहा है तो आप जवान से तो कुछ और बोल रहे हैं, लेकिन आपके बॉडी से आपको लग रहा है कि जैसे बीपी, हार्ट बीट, इस सबसे पता चल जाए कि आप गलत बोल रहे हो, तो ये लाई डिटेक्टर के रूप में यूज किया जाता है। क्लियर। पिक्नोमीटर, पिक्नोमीटर क्या करती है, डेंसिटी और कोफिशिएंट को डिटरमाइन करती है एक्सपेंशन ऑफ लिक्विड के, डेंसिटी और कोफिशिएंट को। फिर हेलियोमीटर, ये क्या करती है, सोलर रेडिएशन के कंपोनेंट को मेजर करती है, सोलर रेडिएशन के कंपोनेंट को मेजर करती है। फिर, फिर हेलियोमीटर। पायरोमीटर क्या करते हैं, very high temperature, very high temperature को मेजर करते हैं। भाई नॉर्मल टेम्परेचर के लिए थर्मोमीटर है ना, वेरी हाई में टेम्परेचर को मेजर करती है। क्वाड्रेंट, क्वाड्रेंट करती है, ऑब्वियसली आप सबको पता है, एल्टीट्यूड और एंगल्स को मेजर करती है नेविगेशन और एस्ट्रोनॉमी में, नेविगेट जब हम करते हो या एस्ट्रोनॉमी में। रडार सबको पता है, डायरेक्शन और and range of approaching airplane by means of radio wave. Radio wave के मदद से हम क्या करते हैं, रडार के मदद से हम देख लेते हैं कि जो एरोप्लेन जा रहा है वो किधर जा रहा है, किधर से आ रहा है, किस एंगल से, ये सब हम पता कर लेते हैं। रेडियो माइक्रोमीटर ये क्या करते हैं, हीट रेडिएशन को मेजर करते हैं। रेडियो माइक्रोमीटर हीट रेडिएशन को मेजर करता है। रेफ्रैक्टोमीटर क्या करता है, रेफ ऑब्वियसली सीधे सिंपल पता है, रेफ्रैक्टिव इंडेक्स मेजर करता है, रेफ्रैक्टिव इंडेक्स नाम से पता चलता है। सलाइनोमीटर क्या करता है, सैलिनिटी, मतलब सॉल्यूशन में जो की सैलिनिटी कितनी है उसको डिटरमाइन करता है। सेक्सटेंट ये क्या होते हैं, ये नेविगेटर के द्वारा यूज किया जाता है किसी जगह का लैटिट्यूड पता करने के लिए। Clear, by measuring the elevation above the horizon of the sun, मतलब इसकी मदद से लैटिट्यूड पता करता है। क्लियर। और इससे यूज किया जाता है height of very distance object, बहुत दूर का ऑब्जेक्ट होता है ना उसका हाइट मेजर करते हैं। सोनार तो आपको पता है, यूज को ऑब्जेक्ट करते हैं अंडर वाटर। स्पेक्ट्रोस्कोप की मतलब रिकॉर्ड करते हैं स्पेक्ट्रम को और ऑब्जर्व करते हैं स्पेक्ट्रोस्कोप में, रिजॉल्व करते हैं। स्पेक्ट्रोमीटर में मतलब spectroscope equipped with calibrated scale to measure the position of spectral lines को और रिफ्रैक्टिव इंडेक्स को मेजर किया जाता है। मतलब इसकी मदद से इसको लगाया जाता है स्पेक्ट्रोस्कोप को और फिर स्पेक्ट्रोस्को मतलब वो पूरा का पूरा स्पेक्ट्रल लाइन को मेजर किया जाता है पोजीशन को।
स्फेरोमीटर, इसमें क्या किया जाता है, curvature of spherical object, spherical object के कर्वेचर को मेजर किया जाता है, कर्वेचर किस क्या। स्फाइग्नोमीटर क्या किया जाता है, ब्लड प्रेशर को मेजर किया जाता है, हमें पता है इस सब का। स्टेरियोस्कोप को किया जाता है दो डायमेंशन ऑब्जेक्ट को व्यू करने के लिए, टू डायमेंशन ऑब्जेक्ट को। स्टेथोस्कोप सबको पता है भाई, hear and analyse lungs and heart sound, doctors का फेवरेट। क्लियर, इतना ही रहने देते हैं। अब इसमें देख लेते हैं कितना बचा हुआ है, क्योंकि इतना कहीं मैंने नोट्स बनाया था, तो देख लेते हैं अभी कितना बचा हुआ है इसमें फिजिक्स वाले में। वन सेक, वन सेक, क्लियर, इतना तो हो गया है। एक सेकंड मैं एक बार देख लेता हूँ ना, फिर आपको बता दूंगा। अब एक सेकेंड, साइंटिफिक इंस्ट्रूमेंट हम डिस्कस कर रहे हैं, स्टेथोस्कोप हो गया है, और इसमें बचा हुआ है कितना, दो चार छः आठ दस बारह चौदह सोलह अठारह बीस के आसपास बचा हुआ, बीस एक साथ कर लेंगे। उसके बाद इन्वेंशन है थोड़ा लंबा, इन्वेंशन भी हम ऐसे ही पिक्चर के साथ करेंगे, और इम्पोर्टेंट डिस्कवरी भी पिक्चर के साथ। एसआई यूनिट और देखो कन्वर्जन और एसआई यूनिट मैं जल्दी करवा दूंगा, तो कन्वर्जन और एसआई यूनिट पहले मैं करवा दूंगा, और मतलब ये हो जाएगा, और उसके बाद इन्वेंशन करवाऊंगा, इन्वेंशन डिस्कवरी उसके बाद। चलिए मिलते हैं फिर, thank you, thank you so much. और अभी मैंने पंचायती राज इंस्टीट्यूशन कराया तो उसको भी देख लीजिएगा, और ये हो ही रहा है। उसके बाद अभी हम राकेश यादव सर के बुक का भी करेंगे, तो भी देख लीजिएगा। तो जितना फ़ायदा उठाना है उठा लीजिए, लेकिन जितना ज़्यादा शेयर करना है तो कर लीजिए। और इसके साथ अगर आपको मन है कंट्रीब्यूशन का तो कंट्रीब्यूशन भी कर सकते हैं, जितना करोगे और मोटिवेशन मिलेगी, फ़ायदा मिलेगा। तो चलो मिलते हैं फिर, thank you, thank you so much.